हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि अगर आपके Poco M4 5G phone में sound problem देखने को मिल रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप लोग कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक Poco M4 5G phone है, उसमें जो है incoming call sound, notification sound, WhatsApp का मैसेज आने में साउंड, तो उसके बाद वीडियोस देखने का साउंड, गेम्स खेलने का साउंड, यूट्यूब में साउंड, कहीं भी यहाँ पर साउंड नहीं आ रहा है, तो इस sound problem को आप लोग कैसे सॉल्व करोगे, तो आज के वीडियो में मैं यही बात करने वाला हूँ गाइस आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो sound problem को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है यहाँ पर सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस साउंड एंड वाइब्रेशन का, ये वाला ऑप्शन आप लोग देख सकते हो, तो इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कुछ वॉल्यूम्स का यहाँ पर बटन है, यहाँ पर वॉल्यूम अप डाउन करने का। तो यहाँ पर से ये अगर वॉल्यूम का अप डाउन करने का जो ये ऑप्शन है ये एकदम कम है, तब भी जो है आप लोगों के फ़ोन में sound problem देखने को मिल जाएगा। तो आप लोगों को इसको एकदम फुल करके रखना है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कैसे फुल करना है। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने वॉल्यूम को फुल कर लीजिए और आपका जो sound problem है वो सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा साइलेंट मोड का। तो अगर आपके फ़ोन में ये साइलेंट मोड ऑन है तब भी जो है आप लोगों को sound problem देखने को मिल जाएगा। आपका जो कॉल और नोटिफिकेशन का साउंड है वो साइलेंट हो जाएगा, वो नहीं आएगा आपके फ़ोन में। तो या इसको चेक कर लेना है गाइस इस ऑप्शन को, और अगर आपके फ़ोन में ये ऑप्शन ऑन है तो इसको ऑफ़ कर देना है। ऑफ़ करते ही आपका जो sound problem है वो सॉल्व हो जाएगा। उसके नीचे वाला ऑप्शन आप लोग देख सकते हो, लिखा हुआ है silent media in silent mode. अगर आपके फ़ोन में ये वाला ऑप्शन ऑन है तब भी आप लोगों को sound problem देखने को मिल जाएगा। आपका गेम्स का साउंड, म्यूजिक का साउंड, वीडियोस का साउंड एंड अदर ऐप्स का साउंड यहाँ पर साइलेंट हो जाएगा, उन सब का साउंड यहाँ पर नहीं आएगा आपके फ़ोन में। तो इसको अच्छी तरीके से आप लोगों को देख लेना है। तो अगर आपके फ़ोन में ये ऑन है तो इसको ऑफ़ कर देना है। ऑफ़ करते ही आपका जो sound problem है वो सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर नीचे देख सकते हैं और एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डू नॉट डिस्टर्ब का। तो अगर आपके फ़ोन में ये डू नॉट डिस्टर्ब वाला ऑप्शन ऑन है तो आप लोगों को क्या होगा, कॉल और नोटिफिकेशन का साउंड आपके फ़ोन में नहीं आएगा। तो इसको आप लोग अच्छी तरीके से चेक कर लीजिए और अगर आपके फ़ोन में ये ऑप्शन ऑन है तो यहाँ पर से इसको ऑफ़ कर दीजिए। ऑफ़ करते ही आपका जो sound problem है वो सॉल्व हो जाएगा। तो ये कुछ यहाँ पर सेटिंग्स मैंने आप लोगों को बता दिए है गाइस। तो यहाँ पर से आप लोग ये सब कर दीजिए और आपका जो sound problem है वो सॉल्व हो जाएगा। अगर फिर भी सॉल्व नहीं हो रहा है गाइस तो मैं आप लोगों को और दो सेटिंग्स बताने वाला हूँ। तो इसके लिए गाइस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए।
तो यहाँ पर उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हो गाइस, उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को फिर से सेटिंग्स में जाना है और नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग्स का, तो इस एडिशनल सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन होगा गाइस एक्सेसिबिलिटी का, तो इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद ऊपर की तरफ देख सकते हैं जनरल का ऑप्शन है, विजन, हियरिंग, फिजिकल का ऑप्शन है। तो यहाँ पर से आप लोगों को हियरिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है, ये वाला ऑप्शन आप लोग देख सकते हो, तो इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद पहला वाला ऑप्शन देख सकते हो मोनो ऑडियो लिखा हुआ है। तो अगर आपके फ़ोन में ये मोनो ऑडियो ऑन है तब भी जो है आप लोगों को sound problem देखने को मिल जाएगा। साउंड जो है वो कुछ अलग तरीके का आपके स्पीकर से निकलेगा। तो इसको चेक करना है, अगर आपके फ़ोन में ये मोनो ऑडियो का ऑप्शन ऑन है तो यहाँ पर से इसको ऑफ़ कर देना है। ऑफ़ करते ही आपका जो sound problem है वो सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद उसके नीचे वाला ऑप्शन देख सकते हो ऑडियो बैलेंस लिखा हुआ है। तो अगर आपके फ़ोन में जो ऑडियो बैलेंस का ऑप्शन है वो एकदम राइट साइड में होगा एकदम फुल, तब भी जो है आप लोगों को sound problem देखने को मिल जाएगा। साउंड जो है कुछ अलग तरीके का आएगा आपके फ़ोन में। अगर आपके फ़ोन में एकदम लेफ़्ट में है तब भी आप लोगों को sound problem देखने को मिल जाएगा, आपका साउंड अलग तरीके का आएगा। अगर आप लोगों का यहाँ पर है तब भी sound problem देखने को मिलेगा, यहाँ पर है तब भी sound problem देखने को मिलेगा। आप लोगों को इसको कहाँ सेट करना है गाइस, एकदम बीच में सेट करना है, ऑडियो बैलेंस मतलब एकदम बैलेंस करके सेट करना है। बीच में देख सकते हैं एक लाइन है तो इस लाइन में इसको सेट करना है, ऐसे करके देख सकते हैं मैंने एकदम बीच में सेट कर दिया है उसको। बीच में सेट करते ही आपका जो sound problem है वो सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Poco M four five G phone में sound problem को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।